नमस्कार दोस्तों, gk sansar में आप सभी का स्वागत है। भारत के विभिन्न परीक्षाओं में सामान्य ज्ञान से बार बार पूछे जाने वाले 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह के साथ हम आ चुके हैं और यह हमारा पार्ट 24 है। और आज की इस वीडियो में हम सब डिस्कस करने वाले हैं बौद्ध धर्म से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके परीक्षा के लिए सफिशियंट है, इससे बाहर आपके प्रश्न नहीं बनेंगे। तो अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और आप हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो को like जरूर कीजिएगा। चलिए सेशन को हम शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात आती है कि बौद्ध धर्म के जो संस्थापक माने जाते हैं गौतम बुद्ध, इनका जन्म कब हुआ था? तो इनका जो जन्म हुआ था वो पाँच ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? पाँच ईसा पूर्व। तो इससे जुड़े कुछ फैक्ट मैं आपको और बता दूं कि गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो पाँच ईसा पूर्व हुआ था। इनका जन्म स्थल है लुम्बिनी। पिता थे सुदोधन, माता थी महामाया देवी। इनका बचपन का जो नाम था वो था सिद्धार्थ। इनका पालन पोषण किया था गौतमी विमाता प्रजापति ने और इनकी पत्नी का नाम था यशोधरा। पुत्र थे राहुल और इनके गुरु जो थे वो थे अलार कलाम। ठीक है, इतना कुछ आप याद रखिएगा। अब देखिए, गौतम बुद्ध का जन्मस्थल हम लोगों ने देखा लुम्बिनी। गौतम बुद्ध की जो माता थी यानी कि महामाया देवी, इनका कौन सा वंश था? तो वह कोलीय वंश था। ठीक है, कौन से वंश से इनकी माता संबंध रखती थी? कोलीय वंश। किस राजा के एक अभिलेख से सूचना मिलता है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? हम लोग जो पढ़ते हैं कि लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ, वह अशोक का एक शिलालेख है, अभिलेख है, उससे हमें ज्ञात होता है। अब देखिए, उस अभिलेख के बारे में भी हम यहाँ देखने वाले हैं। अशोक के किस अभिलेख से सूचना मिलता है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो है रुमीनदेई अभिलेख। ठीक है, रुमीनदेई अभिलेख जो है उससे हमें ज्ञात होता है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जो जन्म है वो लुम्बिनी में हुआ था। पुराणों के अनुसार बुद्ध को किसका अवतार माना जाता है? तो यह विष्णु का अवतार माना जाता है। ठीक है, बुद्ध को हम सब विष्णु का अवतार मानते हैं और किसके अकॉर्डिंग? तो पुराणों के अकॉर्डिंग। वह बौद्ध साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के विषय में है वह कौन सा है? तो वह है जातक। ठीक है, अब देखिए, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो वह बोध गया में हुआ था, है ना, इसे हम बोधि वृक्ष भी कहते हैं। और कौन सी नदी? तो नीलांजना नदी के तट पे। महात्मा बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो ये सारनाथ में दिया था। और कितने लोगों को दिया था? तो पांच भिक्षुओं को दिया था। महात्मा बुद्ध ने किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? तो महात्मा बुद्ध ने जिस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया वह था कुशीनगर, यानी कि जहां पर इन्होंने अपना देह त्याग किया वह स्थान कुशीनगर है। और इनकी मृत्यु को यानी कि देह त्याग करने की जो स्थिति है उसको हम महापरिनिर्वाण कहते हैं। ठीक है, बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? तो है उनका गृह त्याग। और गृह त्याग का प्रतीक क्या है? घोड़ा। और उस गृह त्याग को बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। भारत में सबसे प्राचीनतम विहार कौन सा है? तो है नालंदा। बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने किया था? तो किया था महाकश्यप ने। अब देखिए, अभी तक जो बौद्ध संगीति हुई है वो चार हुई हैं। जो पहला हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, ये कहाँ पर हुआ था? तो सप्तपूर्णा गुफा जो है आपका राजगृह, जो कि अभी राजगीर के तौर पर जाना जाता है, वहां पे आयोजित की गई थी। इसके अध्यक्ष जो थे वो महाकश्यप थे और संरक्षक थे अजातशत्रु, जो कि हर एक वंश के थे। और दूसरी जो बौद्ध संगीति हुई थी वो तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था, कहाँ पर? वैशाली में। इसके अध्यक्ष थे साबाकामी, संरक्षक थे कालशोक, और कालशोक किस वंश के थे? तो शिशुनाग वंश के। और तीसरी जो संगीति हुई थी बौद्ध संगीति, वह हुआ था आपका दो सौ पचपन ईसा पूर्व में, और स्थान था पाटलिपुत्र, जो कि पटना के तौर पे जाना जाता है। इसके अध्यक्ष जो थे वो काफी इंपॉर्टेंट है, मोगाली पुत्तिस इसके अध्यक्ष थे और संरक्षक थे अशोक। अशोक किस वंश से थे? मौर्य वंश से। और चौथी जो बौद्ध संगीति हुई थी वो अंठानवे ईस्वी में हुई थी। इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र या फिर अशोक घोष कह लें, और इसके संरक्षक थे कनिष्क कुषाण वंश के। और ये कहाँ पर हुआ था? कुंडल वन में हुआ था, जो कि कश्मीर में। ठीक है, चार बौद्ध संगीति हुई है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, किस नगर में प्रथम बौद्ध सभा आयोजित की गई थी? हमने पहले आपको बताया राजगीर, जिसे राजगृह के तौर पर पहले जाना जाता था। नागार्जुन कौन थे? तो ये बौद्ध दार्शनिक थे। ठीक है, नागार्जुन कौन थे? बौद्ध दार्शनिक। अब देखिए यहाँ पे कहा गया है अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना किसके अंग है? तो यह है धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र की विषय वस्तु का। तो देखिए यहाँ पर जो आप देख रहे हैं अष्टांगिक मार्ग, ये है क्या? तो मैं आपको बता दूं कि अष्टांगिक मार्ग जो है इसमें आपको सबसे पहले आर्य सत्य आता है, जो चार हैं, दुख, समुदय, निरोध और मार्ग। तो दुख मैंने एक संसार में दुख है, समुदय का मतलब दुख का कारण है, निरोध जो है वो दुख के निवारण है, और मार्ग निवारण के लिए जो अष्टांगिक मार्ग बताया गया उसके बारे में बताया गया है ना। क्या कहा जाता है कि प्राणी जो है जन्म भर विभिन्न दुखों में पड़ा रहता है और ये दुख आर्य सत्य है। संसार में जो विषयों के प्रति जो तृष्णा है, जो भूख है, वही समुदय आतिश आर्य सत्य है। तृष्णा का जो अवशेष प्राण कर देना निरोध आर्य सत्य कहलाता है। ठीक है, और तृष्णा के न रहने से न तो संसार की वस्तुओं के कारण कोई दुख होता है और न ही मरणोपरांत उसका पुनर्जन्म होता है। ठीक है, और जिस तरह से प्रदीप जो है बुझ जाता है तो उसी तरह आपका निर्वाण भी हो जाता है। और इस निरोध की प्राप्ति का मार्ग आर्य सत्य बताया गया। तो ये चार आर्य सत्य हैं बौद्ध धर्म के अकॉर्डिंग। और मैं आपको बताऊं कि जो आप देख रहे हैं अष्टांगिक मार्ग, इसमें सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्पना, सम्यक वचन, सम्यक कर्म, सम्यक आजीवन और सम्यक प्रयास, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि, ये आठ इसके अष्टांगिक मार्ग हैं। सभी के अलग अलग कार्य हैं। तो मैं आपको बता दूं कि सम्यक दृष्टि जो है ये चार आर्य सत्य में विश्वास करना इसमें बताया जाता है। सम्यक संकल्पना जो है मानसिक और ठीक है नैतिक विकास की प्रतिज्ञा करना। और इसमें तीसरा जो आता है वो सम्यक वचन। सम्यक वचन जो है वो है कि हानिकारक बातें और झूठ कभी नहीं बोलनी चाहिए। सम्यक जो कर्म है वो हानिकारक कर्म कभी नहीं करनी चाहिए। और सम्यक प्रकाश जो है, प्रयास जो है वो बताता है कि अपने आप को सुधारने के लिए कोशिश करनी चाहिए। और छठा के बाद सातवां आता है सम्यक स्मृति, यह है कि स्पष्ट ज्ञान से देखने के लिए कोशिश करनी चाहिए। और आठवां जो आता है वो आता है सम्यक समाधि, यानी कि निर्वाण पाना और स्वयं को गायब करना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। और सम्यक आजीविका जो है उसमें है कोई भी स्पष्ट या अस्पष्ट रूप से हानिकारक व्यापार नहीं करना, ये इसमें बताया गया। अब देखिए अगला प्रश्न कहता है कि मिलिंद पन्हु राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो है नागसेन। महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस नाम से जाना जाता है? तो है पद्मपाणि। बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं तो है कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत। कर्म तथा पुनर्जन्म का जो सिद्धांत है इस पर बौद्ध धर्म भी और जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किसके गणतंत्र में हुआ था? तो हुआ था मल्लों के गणतंत्र में। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? तो ये श्रावस्ती में इन्होंने दिया है। सबसे ज्यादा जो इनके द्वारा उपदेश दिया गया वो श्रावस्ती में दिया गया। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो ये वैशाली में किया गया था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो वह पाटलिपुत्रा में किया गया था दो सौ पचपन ईसा पूर्व में, हमने आपको पहले ही बताया। चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो कुंडलवन में किया गया था। कब किया गया था? नाइनटीन एटी ईस्वी में। गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? तो ये थे अलार कलाम। गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? अलार कलाम। बुद्ध में वैराग्य भावना किन दृश्यों के कारण अवतरित हुई थी? बुद्ध में जो वैराग्य की जो भावना आई थी वह किन दृश्यों को देखने के बाद अवतरित हुई थी? तो एक बुढ़ा, रोगी और लाश, इनको देखने के बाद इनके अंदर वैराग्य भावना के दृश्य, इन दृश्यों के कारण वैराग्य भावना अवतरित हुई थी। बौद्ध शिक्षा का केंद्र कहाँ था? तो ये था विक्रमशिला में। याद रखिएगा, बौद्ध शिक्षा का जो महत्वपूर्ण केंद्र था वह था विक्रमशिला। किस बंगाल शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो वह शासक था धर्मपाल।
भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? तो वह सांची में। ठीक है, सांची किस लिए फेमस है? सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप के लिए। किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो ये किया गया था अशोक के द्वारा, हमने आपको बताया है। और तृतीय जो बौद्ध संगीति हुई थी वह कहां पर हुआ था? तो हुआ था पाटलिपुत्र में। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक की रचना किस भाषा में की गई है? तो ये किया गया है पाली में। मठ, मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों ही उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो ये बिंबिसार के शासनकाल में बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के उपदेश दिए गए थे। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो वह थी महाप्रजापति गौतमी। महाप्रजापति गौतमी जो थी वह बौद्ध धर्म धारण करने वाली पहली महिला थी। बौद्ध धर्म ने समाज के किन वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला था? तो वह था महिला और शूद्र, इन दोनों पे काफी अपना प्रभाव डाला था बौद्ध धर्म ने। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। याद रखिएगा कि सारनाथ में गौतम बुद्ध यानी भगवान बुद्ध के द्वारा प्रथम प्रवचन दिया गया था पांच भिक्षुओं को, उसे बौद्ध धर्म में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की, की गई थी? तो भिक्षुणी संघ की जो स्थापना है वह कपिलवस्तु में किया गया था। किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? तो था अशोक। और किस वंश का था? मौर्य वंश। कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था? तो ये था देवदत्त। देवदत्त वह शख्स था जो कि गौतम बुद्ध के रहते, भगवान बुद्ध के रहते वह संघ का प्रमुख बनना चाहता था। किसे एशिया की रोशनी, द लाइट ऑफ एशिया, या फिर कहीं कहीं आपको ज्योति पुंज भी दिखेगा, ठीक है, किसे कहा जाता है? तो ये गौतम बुद्ध को कहा जाता है। याद रखिएगा, एशिया की रोशनी या द लाइट ऑफ एशिया या फिर ज्योति पुंज, अगर इन तीनों कोई नाम पूछा जाता है तो याद रखिएगा गौतम बुद्ध को कहा जाता है। बुद्ध के गर्भ में आने का प्रतीक किसे माना गया है? तो हाथी को। अब देखिए जो प्रतीक चिन्ह है ना, इसे आप जरूर ध्यान से देखिएगा। बुद्ध के गर्भ में आने का जो प्रतीक है हाथी है। बुद्ध के जन्म का प्रतीक क्या है? तो कमल है। गर्भ में आने का हाथी और जन्म का प्रतीक जो है वो कमल है। बुद्ध के यौवन का प्रतीक क्या है? तो है आपका सांड। सांड जो है वह बुद्ध, यहाँ पे बुद्धि जो है, यहाँ पे बुद्ध कर लेंगे आप, ठीक है। बुद्ध के यौवन का प्रतीक है। बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या है? तो है घोड़ा। बुद्ध की ज्ञान का प्रतीक पीपल, यानी कि पीपल के पेड़ के नीचे, वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोधगया में, तो इसलिए बुद्ध की ज्ञान का प्रतीक पीपल को माना गया है। बुद्ध की समृद्धि का प्रतीक क्या है? शेर।
टाइपिंग मिस्टेक है, उसे आप थोड़ा सही कर लेंगे। बुद्ध के निर्माण का प्रतीक क्या है? तो है पद्य चिन्ह। यहाँ पे निर्माण की जगह निर्वाण होगा, ठीक है। बुद्ध के निर्वाण का प्रतीक क्या है? पद्य चिन्ह। बुद्ध की मृत्यु का प्रतीक स्तूप। तो ये सभी जो चिन्ह है इसे आप प्रतीक चिन्ह को याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी का रिक्वेस्ट आया पीडीएफ के लिए तो आपको इसको Telegram चैनल पे अपलोड कर दी जाएगी। बुद्ध की मृत्यु के बाद उनकी भिक्षाओं को संकलित कर कितने भागों में बांटा गया? तो उसकी संख्या है तीन। और कौन-कौन? तो उससे पहले मैं बता दूं कि जो तीन भागों में जो बांटा गया उसे ही त्रिपिटक कहा गया, ठीक है। अब देखिए वो कौन-कौन से हैं। तो ये तीन है। विनय पिटक। विनय पिटक के अंतर्गत मैं आपको बताऊं कि पिटकों में लघुत्तम है और ये बौद्ध संघ के आचार विचार व नियम निषेध का संकलन है। उसके बाद दूसरा आता है सूत्र पिटक। ये आपका पिटकों में बृहत्तम है और इसमें बुद्ध के उपदेश और संवादों का संकलन है। उसके बाद तीसरा आता है अभिधम्म पिटक, यानी कि पिटकों में मध्यम, जिसमें कि बुद्ध के आध्यात्मिक व दार्शनिक विचारों का संकलन है। तो ये तीन जो पिटक हैं इन्हीं को कह, मिलाकर त्रिपिटक कहा जाता है। अब देखिए महाभिनिष्क्रमण बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? गृह त्याग की घटना को, संबोधि ज्ञान प्राप्त होने की घटना को, धर्म चक्र प्रवर्तन उपदेश देने की घटना को, ठीक है। अब देखिए गृह त्याग को किससे इंगित किया गया है? घोड़ा से। संबोधि यानी ज्ञान प्राप्त होने की घटना पीपल। और सबसे पहले जो इन्होंने अपना उपदेश दिया वो कहाँ दिया? सारनाथ में। तो इसको क्या कहा गया है? धर्म चक्र प्रवर्तन। और सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिया इन्होंने? श्रावस्ती में, ठीक है। अब देखिए बुद्ध के अवशेष को कितने व्यक्तियों ने आपस में बांटकर स्तूप बनाए थे? तो उसकी संख्या है आठ। और किन लोगों ने बांटा वो देखिए, मगध नरेश अजातशत्रु, वैशाली के लिच्छवी, कपिलवस्तु के शाक्य, अलकप के बुल्य, रामज्ञान के कोलिय, बेटद्वीप के ब्राह्मण, पावा और कुशीनगर के मल्ल और पिपलीवन के मौर्य, और इन आठ लोगों ने मिलकर आपस में बांटकर बुद्ध के अवशेष को स्तूप बनाया है, ठीक है। तो या, याद रखिएगा ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके सभी एग्जामिनेशन के लिए। अब देखिए बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या है? तो त्रिरत्न जो है वह है बुद्ध, संघ और धम्म, ठीक है। अब यहाँ पे आता है कि संघ सभा का प्रस्ताव पाठ क्या है? तो है अनुसावका। संघ में प्रवेश, इसको कहा जाता है उपसंपदा। भावी बुद्ध कौन है? मैत्रेय। याद रखिएगा ये काफी इंपॉर्टेंट है। भावी बुद्ध कौन है? वो है मैत्रेय। और इसके बाद जो आता है कि अंतिम बुद्ध, ये काफी इंपॉर्टेंट है। अंतिम बुद्ध कौन होंगे? तो सामंत भद्र होंगे, ठीक है। इस चीज को आप मेंशन कर लीजिएगा। और पांच बुद्ध की अगर बात आ रही है तो मैं आपको बता दूं एक बार, पहले थे कुकुच्छानंद, दूसरे थे कनक भंजन, तीसरे थे कश्यप, चौथे शाक्य मुनि गौतम बुद्ध और पांचवें जो है मैत्रेय जो कि भावी बुद्ध है और अंतिम है सामंत भद्र। ठीक है, तो इस तरह से जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आपकी एग्जामिनेशन में बन सकते हैं, जितनी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए मैंने कोशिश की है इस वीडियो के थ्रू देने की। तो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा और जो भी क्वेरी है आप हमें जरूर Telegram चैनल के थ्रू और कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। Thanks for watching.